नमस्कार किसान भाईयों प्रश्चिफाई के मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूँ राश्ची आपके साथ आए देखते हैं मध्य प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या दाम रहे हैं तो शुरुआत हम करेंगे धार की मंडी के साथ जहां पर गेहूं के दाम 2462 रुपे रहें स्वाबीन 6174 के दाम पर वेका तो वहीं डॉलर चने के भाव 10,075 रुपे रहें इन दौर की मंडी में प्यास के दाम 1264 रुपे रहें इसके अलावा गेहूं के दाम 2449 लहसुन के दाम 1600 रुपे रहें चने के दाम 10,500 रुपे और डॉलर चने के दाम 10,725 रुपे रहें मुं के दाम 5,760 रुपे रहें मक्के के दाम 2289 तो वहीं सर्सों के दाम 3,300 रुपे रहें मंडला की मंडी की बात कर लेते हैं जहाँ पर धान के दाम 1590 रुपे रहे इसके अलावा तिवडा के दाम 3,005 रुपे रहे गेहूं के दाम 2,250 रुपे रहे कुटकी के दाम 4400 बटरी के दाम 3400 तो वहीं तुवर के दाम 5200 रुपे रहे मीमच की मंडी की बात कर लेते हैं जहाँ पर सुअबीन के दाम 6,224 मेथी दाना के भाव 5,099 रुपे गेहूं के भाव 2,258 रुपे और चने के दाम 4,601 तो वहीं लहसुन के दाम 850 रुपे रहे अशुकनागर की मंडी में गेहूं के दाम 3,150 रुपे रहे सुअबीन के दाम 6,121 रुपे रहे चने के दाम 4,861 सर्सू के दाम 6,165 तो वहीं मसूर 6,530 रुपे के दाम पर बिकी बात कर लेते हैं जबलपुर की मंडी की जहां पर धान के दाम 12,25 रुपे रहे उड़त के दाम 6,950 रुपे रहे गेहूं के दाम 2,338 रुपे रहे चने के दाम 4,660 और तूर के दाम 7,200 रुपे रहे खरगोन की मंडी में गेहूं के दाम 2,409 रुपे रहे इसके अलावा सोयबीन के दाम 6,051 रुपे रहे मक्का के दाम की बात करें तो 2,180 रुपे के दाम पर मक्का बिका मुन के दाम 6,330 तो वहीं तूर के दाम 5,454 रुपे रहे मंदस्वार की मंडी की बात कर लेते हैं जापर प्यास के दाम 8,39 रुपे रहे इसके अलावा मंडी में चने के दाम 4,521 रुपे रहे गेहूं के दाम 2,575 रुपे रहे इसके अलावा सोयबीन के दाम 6,215 लहसुन के दाम 3,000 अलसी के दाम 6,557 रुपे रहे कलोंजे के दाम 12,380 रुपे रहे धनिये के दाम 11,381 मेथी दाना के भाव 5,328 तो वहीं सरसु के भाव 6,321 रुपे रहे भुपाल की मंडी की बात करते हैं जहांपर प्यास के दाम 11,50 गेहूं के दाम 2,288 और लहसुन के दाम 13,55 रुपे रहे सुअबीन के दाम 6,021 रुपे रहे दमहों की मंडी में चने के दाम 4,730 रुपे रहे इसके अलावा गुली के दाम 4,150 बटरी के दाम 4,470 तो वहीं तूर के दाम 6,010 रुपे रहे खंडबा की मंडी में सुअबीन के दाम 6400 रुपे गेहूं के दाम 261 रुपे रहे तो वहीं चने के दाम 4,451 और मुंग के दाम 6,500 रुपे रहे सिहौर की मंडी में गेहूं के दाम 2,803 तो अबीन के दाम 6,151 चने के दाम 5,401 रुपे रहे तो वहीं मुंग के दाम 6,311 रुपे रहे इसके अलावा अश्वगंधा के दाम मंडी में 14,500 रुपे रहे अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की दिनलोरी मंडी की जहाँ पर गेहुं के दाम 2150, मटा के दाम 3750, मुंग के दाम 4400 रुपे रहे इसके अलावा धान के दाम 1200 और मसूर के दाम 5500 रुपे रहे तो वहीं कुटकी के दाम 4,350 रुपे रहे उजेन की मंडी में सुयबीन के भाव 6,135, केहुं के भाव 2,655 रुपे रहे तो किसान भाईयू ये रहा आज का मध्य प्रदेश का मंडी भाव अपडेट क्रशी से जोड़िये और भी खबरों के अपडेट्स के लिए आप बने रहे क्रशी फाई के साथ धन्यवाद